Hello everyone, welcome to the class. I hope आप लोग बहुत बढ़िया होंगे। और अब हम आ चुके हैं अपनी की नोट सीरीज पे। साथ के साथ आपके क्विजेस वगैरह सब चलेंगे। देखो बैक टू बैक क्लासेस आ रही हैं, तो आप बस अपना प्यार दो, like share and subscribe. Thank you. चलिए जी आइए शुरू करते हैं। हमारा जो Business Environment में चैप्टर है that is the entrepreneurship scenario. Short short में लेंगे ताकि ज़्यादा टाइम ना हमारा लगे और वीडियो बोरिंग भी ना लगे, क्योंकि ये सब चीज़ें पढ़ने में ना थोड़ा सा तो लगता है। आ जाओ। हाँ जी, सबसे पहला पॉइंट आपका जो आता है that is the entrepreneurship scenario में Entrepreneurship का इंट्रोडक्शन क्या है। और मैं कह सकूं इस बात को कि हम Entrepreneurship से क्या समझते हैं, तो पहला पॉइंट यही आएगा आपका कि हम Entrepreneurship को क्या समझते हैं और हम क्या इससे समझ सकते हैं। आ जाओ जी, क्या डेफिनेशन होती है। एक बहुत जनरल वे में अगर हम बात करें कि अगर आज हमें कोई बिजनेस को चलाना है, उसके लिए हमारा गोल ओरिएंटेड ऑब्जेक्ट हमारे पास होना चाहिए, जिससे हम new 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 opportunities और बिजनेस आइडियाज को ग्रो कर सकें। This is all the entrepreneurship. आज के टाइम में बहुत चल रहा है, इन्फ्लुएंसर, एंटरप्रेन्योर्स बहुत चल रहा है। तो Entrepreneurship का बेसिक टर्म यही है कि जिससे हम क्या अपनी एबिलिटी से रन और ऑपरेट कर सके अपने एक बिजनेस को with a goal oriented objective. ठीक है, ऑक्सफोर्ड डिक्शनरी के अंदर क्या डेफिनेशन दी है, सिंपल सी, आज आपको अपने बिजनेस को चलाने के लिए रिस्क चाहिए। कैसा risk? Financial risk, business risk, सब चीजों को आप मिक्स करके अपने बिजनेस में डालते हो। क्यों? क्योंकि आपको प्रॉफिट चाहिए। तो ये हो गई आपकी ऑक्सफोर्ड डिक्शनरी की भी डेफिनेशन। आ जाओ जी, नेक्स्ट है आपकी इंटरनेशनल एनसाइक्लोपीडिया क्या कहता है। एक इंडिविजुअल जो रिस्क बियर कर सके, जिसमें हिम्मत हो, जिगरा हो कि हाँ भाई मैं रिस्क ले सकता हूं, किसके लिए? जो भी फ्यूचर में अनसर्टेनिटीज आनी आनी है उनको फेस करने के लिए मैं बिजनेस चला सकता हूँ और मैं रिस्क ले सकता हूँ, मेरे में है इतना दम, वो है आपकी डेफिनेशन, डिफाइन की गई है इंटरनेशनल एनसाइक्लोपीडिया। शॉर्ट क्या निकला भाई, एक इंडिविजुअल, मैं, तुम, हम क्या कर रहे हैं, हमारे पास एक आइडिया है, हमें अपना बिजनेस चलाना है और उस बिजनेस को लॉन्ग टर्म लेके जाना है, तो नया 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 कुछ ना कुछ लाना पड़ेगा। आज ये दो तीन ऑथर क्या कह रहे हैं उनको भी समझ लेते हैं हमारे। एक आपके ऑथर हैं, हम्म, हाँ जी, आई थिंक स्क्रीन ज़्यादा वो हो जाएगी, आ जाओ। फर्स्ट ऑथर लेते हैं हम पीटर साहब, ठीक है जी। अब पीटर साहब क्या कह रहे हैं? पीटर साहब कह रहे हैं कि भाई एंटरप्रेन्योर वो होता है जो इकोनॉमी में कुछ नया लाए, कोई नए मेथड्स लाए, जिससे क्या हो सके कि प्रोडक्शन हो, कुछ नया आइटम आए मार्केट में, नई नई चीज़ें हो, नया मार्केट डेवलप हो। देखो आज के टाइम में इस बात हम सबको पता है, डेली टर्म्स में कुछ ना कुछ कुछ ना कुछ नया मार्केट में आ रहा है, ठीक है। तो ये सब कहाँ से आ रहा है? एक बिजनेस आइडिया से। कौन लेकर आ रहा है? जो लेके आ रहा है उसको हम क्या कह रहे हैं? Entrepreneur. Adam Smith sir and my favourite author. Actually मेरे इसलिए फेवरेट हैं क्योंकि जब से इकोनॉमिक्स खुद से पढ़ी है तब से नहीं, जब से पढ़ानी शुरू करी है, एडम स्मिथ सर का तो बहुत बार चर्चा में नाम आया है। एडम स्मिथ सर क्या कह रहे हैं कि एक ऐसा एंटरप्रेन्योर जो commercial purpose, capitalist, supplier of capital, manager, मतलब कैपिटल पर्सन हो, वो आपका एक एंटरप्रेन्योर होता है। इसी तरीके से दो और आपकी definition. This is all the introduction of entrepreneurship. Ma'am क्या पूछा जा सकता है एग्जाम में इतने से पोर्शन में से ले लो। चारों ऑथर ने क्या डेफिनेशन दी है याद रख लो। मैम ये कैसे याद हो सकती है? पॉसिबल ही नहीं है। दो तीन लाइंस तो याद हो सकती है। क्या होती है मैं बता देती हूँ वो भी तुमको। आ जाओ जी, हाँ आ जाओ। अब पीटर सर के ये ध्यान रख लो, such as new idea, new production, product source, ये हो गया किसका? पीटर का। कैपिटलिस्ट जहां आ जाए डेफिनेशन में वो कौन हो गए? Adam Smith. नेक्स्ट है आपका पीटर एफ डर्कर का, an entrepreneur searches for changes. अब यहाँ आ जाओ, changes and respond it, exploit it, ये सब कहाँ आ गया? डकर वाली डेफिनेशन में। और फ्रेंच ओरिजिन इसका बेसिकली मतलब होता है टू अंडरटेक।
साथ साथ की पॉइंट्स भी मार्क करते चलो, साथ साथ कर लोगे तो बहुत इजी रहेगी एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू के लिए। और चाहो तो एक काम और कर सकते हो, पढ़ाते पढ़ाते मैडम को आइडिया आते हैं। एक पेपर ले लो ए फोर साइज का या अपने रजिस्टर में से निकाल लो, हम्म, हेडिंग लिख लो entrepreneurship scenario, चारों के नाम लिख लो चार लाइंस में, और उसके आगे ये कीवर्ड्स लिख लो एग्जाम वाले दिन के लिए, ठीक है। तो this is all the introduction to the entrepreneurship. I hope इसमें कोई डाउट नहीं होगा। नहीं मैम, इसमें तो पॉसिबल नहीं, ठीक है जी। नेक्स्ट आते हैं टाइप्स ऑफ entrepreneurship. ये थोड़ा सा ध्यान रखने वाला है। वीडियो को, इस वीडियो को ज्यादा लंबा नहीं करेंगे, इतने पोर्शन पढ़ लो, उसके बाद आते हैं entrepreneur पे, types of entrepreneur. Daily daily पढ़ेंगे तो सब कुछ याद हो जाएगा, ठीक है जी। चलिए जी, मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Bye, take care.